अपि चेदसि पापेभ्यः सर्वेभ्यः पापकृत्तमः सर्वं ज्ञान प्लवेनैव वृजिनं संतरिष्यसि। यदि तुम सब पापियों में भी अधिक पाप करने वाले हो तो भी ज्ञान रूपी नौका द्वारा निश्चय ही संपूर्ण पापों का तुम संतरण कर जाओगे। जीवन में जो भी होता है, व्यक्ति जो कर्म करता है उसका या तो पाप मिलता है या पुण्य की प्राप्ति होती है। तो कर्मों के साथ पाप और पुण्य दोनों साथ साथ चलते हैं। कभी अच्छे कर्म होते हैं तो हम पुण्यों की प्राप्ति करते हैं और कभी पाप हो जाता है, गलतियां हो जाती हैं। कई बार जानबूझ के भी नहीं होती, कई बार आप सोचते कुछ हैं और होता कुछ है। तो जिंदगी में पाप पुण्य दोनों ही साथ साथ चलते हैं। कई बार लगता है कि जब तक पाप नहीं भस्म होंगे तब तक मुक्ति कैसे संभव है। कुछ लोग बोलते हैं कि जो कर्म किया है उसका फल तो भोगना पड़ेगा। अब कर्म किया, पाप हो गया, अब उसे पुण्य से काटें। अब देखा जाए तो अनंत जन्मों के अनंत पाप, हर पाप को काटने के लिए, अनंत पापों को काटने के लिए अनंत अनंत पुण्य करने पड़ेंगे। तो इतने पुण्य करने पड़ेंगे, अनंत पुण्य करने पड़ेंगे तो जाके अनंत पाप कटेंगे। फिर तो यह जीवन तो क्या, कितने भी जीवन लगा लीजिए, मुक्ति तो हो ही नहीं सकती। फिर दूसरी बात भी आती है कि कई बार देखते हैं कि पुण्य करने के लिए भी पाप हो जाते हैं। एक व्यक्ति चाहता है कि बड़ा सा आश्रम बने, बड़ी धर्मशाला बनाऊं, बड़ा मंदिर, देव मंदिर का निर्माण हो, या बड़ा स्कूल जिसमें सब अनाथ बच्चे आके पढ़ें। अब इन सब चीज़ों के लिए धन चाहिए और धन कमाने के लिए नौकरी से तो हो नहीं सकता, तो बिजनेस करना पड़ेगा। और बिजनेस जब हम करते हैं तो कुछ ना कुछ धोखा, कुछ ना कुछ मैनिपुलेशन चलता है, उसके बिना बिजनेस आपका चल नहीं सकता। अगर सात्विकता में ही रह गए तो बिजनेस तो नहीं हो सकता। तो कुछ ना कुछ चीज़ें साथ चलती हैं।
तो पुण्य भी करने गए तो भी थोड़ा पाप हो जाता है। और जीवन जीने के लिए भी कुछ ना कुछ तो चीज़ें होती हैं। अब हम सांस लेते हैं तो सांस लेने लेने में एक लाख जीवाणु मर जाते हैं। तो सांस लेना जो है, जो सहज काम है, जो नेचुरल प्रोसीजर है, उसमें भी पाप हो गया। तो जीवन जितना भी जिया जाता है, पाप और पुण्य बंधे बंधे आते हैं। अब क्या किया जाए? यदि एक एक पाप को एक एक पुण्य से काटने बैठेंगे तो ये तो विशियस साइकिल बन गया, एक ऐसा दुष्ट चक्र बन गया जिसको पार लगाना तो असंभव है। ऐसे साइकिल से कैसे निकला जाए? लोग कहते हैं कि पुण्य की सफ़ेद रोशनी है और पाप की काली रोशनी है, तो उस काली रोशनी को आप सफ़ेद रोशनी से ख़त्म कीजिए, लेकिन चीज़ें इस संसार में बंधी हुई हैं। हर चीज़ जो हम करते हैं कुछ ना कुछ पुण्य, कुछ ना कुछ पाप तो रहेगा और अंत तक चलेगा। तो कोई तो ऐसा तरीका होगा कि हम मुक्त हो पाएं। तो भगवान इस श्लोक में बड़ी गहरी बात ज्ञान की बोलते हैं। भगवान कहते हैं कि ज्ञान की नौका में जो व्यक्ति बैठ गया वह कर्मों की श्रृंखला से पार होता है। ज्ञान की किरण, एक छोटी सी ज्ञान की किरण अज्ञानता के अंधकार का नाश कर देती है। अब एक छोटी सी किरण, छोटी सी, वो कैसे इतने बड़े तमस, इतनी बड़ी अज्ञानता, इतने बड़े अंधकार का नाश करेगी? अगर एक घर हो हजारों सालों से बंद, दीमक लगी हुई, सब जगह काला काला, ताला लगा हुआ बाहर, और एक हजार साल के बाद कोई व्यक्ति उसे खोले, खोलेगा और एक दिया जला दे भीतर, तो तुरंत अंदर का जो अंधकार है वो नष्ट हो जाता है। अब चाहे एक हजार साल का अंधकार अंदर बैठा हो, परंतु एक दिए की रोशनी से अंधकार समाप्त होता है। एक ज्ञान की किरण तमस को, अज्ञानता को खत्म करती है, उसका नाश कर देती है। तो अगर कोई सोचे कि इतनी अज्ञानता है, इतना मोह, इतनी ईर्ष्या, इतनी वासना कैसे कटेगी, कैसे अज्ञानता हटेगी, कैसे पापों से मुक्ति होगी, तो आप ये समझिए, जब हम परमात्मा के करीब आने लगते हैं, ज्ञान की एक किरण भी अंदर प्रवेश कर गई तो अज्ञानता के अंधकार का ऐसा नाश होता है जैसे किसी अंधेरे में किसी व्यक्ति ने दिया जलाया हो। अगर कोई सोचे कि इतना पुराना अंधकार, इतनी सारी लेयर्स, क्या हम पोटली बना बना कर बाहर फेंकें, एक एक लेयर को काटते जाएं, तो संभव ही नहीं, क्योंकि अज्ञानता का अस्तित्व नहीं है। ऐसे ही अंधकार का भी अस्तित्व नहीं है। अस्तित्व ज्ञान का है, अस्तित्व प्रकाश का है। प्रकाश है और अंधकार नहीं है। अंधकार को खोजने जाएंगे तो अंधकार का मतलब बस यही है कि प्रकाश उस समय नहीं है। जैसे प्रकाश आया अंधकार गायब, उसकी कोई सत्ता नहीं। ऐसे ही अज्ञानता की कोई सत्ता नहीं है। कि तो हमने भ्रम पाला है, हमने वो सब चीज़ें इकट्ठी की हैं, आवरण बना लिए अपने आसपास। अगर एक समझ भी आ गई, एक समझ, एक ज्ञान सब चीज़ों को दूर करता है। इसलिए कहते हैं कि सत्संग में बैठो, ज्ञान की बातें सुनो, अपने अंदर की अशुद्धियों को दूर करो, क्योंकि ज्ञान की किरण आएगी, सतगुरु ज्ञान देंगे तो ज्ञान के प्रकाश से भीतर का अंधकार नष्ट हो जाएगा। तो ज्ञान की एक किरण सब चीज़ें ठीक करती है। और ज्ञान कोई कर्म नहीं, कोई कृत्य नहीं कि फिर दोबारा पाप और पुण्य होगा, नहीं। ज्ञान स्वयं का अनुभव है। कर्म बाहर से होते हैं और ज्ञान भीतर से, वो अनुभव है। इसे ज्ञान पाप, पुण्य और कर्म की श्रृंखलाओं को ही समाप्त कर देता है। यह अद्भुत बात बताई है गीता में, जो बड़ी ही गहरी है। जैसे कोई सो रहा हो तो उस समय बड़े सपने आ रहे होते हैं, तरह तरह के सपने, और जब होश में आ जाए तो लगता है कि सब कुछ व्यर्थ था, क्यों बिना बात के मैं डर रहा था, तो सपना था। ऐसे ही जो व्यक्ति होश में आता है, जो अपनी आत्मा से जुड़ जाता है, अज्ञानता से दूर हो जाता है, उसको ऐसे ही लगता है जैसे पहले एक सपना था, कहाँ बेहोशी में चल रहा था, होश ही नहीं था, अब होश आया है। जिसे जीसस ने कहा कि पहले प्रभु के राज्य को खोजो, फिर सब प्राप्त हो जाएगा। तो ऐसे ही श्री कृष्ण कहते हैं कि पहले ज्ञान की किरण को खोजो, ज्ञान की किरण जैसे ही आपके अंदर प्रवेश करेगी, इस संसार का सारा अमृत, सारा आनंद आपको प्राप्त हो जाएगा। तो उसी ज्ञान के लिए, उस अमृत के लिए प्रयास करो, क्योंकि ज्ञान की किरण, एक किरण, छोटी सी किरण, छोटा सा प्रकाश आपके भीतर के अंधकार को सदा सदा के लिए नष्ट करेगा, आपके पापों को सदा सदा के लिए नष्ट करेगा। आगे के एक श्लोक में अब हम समझेंगे कि भगवान कैसे बताते हैं कि ज्ञान द्वारा कर्मों की श्रृंखलाओं को भस्म किया जाता है और कर्मों को कैसे हम भस्म करके इस संसार के बंधनों से मुक्त होते हैं।